हेलो दोस्तों, अगर आप लोगों का भी मनरेगा लिस्ट या फिर जॉब कार्ड लिस्ट में नाम होता है तो आप लोगों को सरकार की तरफ से काफ़ी सारी योजनाओं का लाभ मिलता है। जिन जिन लोगों का भी मनरेगा लिस्ट में नाम है या फिर जिन लोगों का भी मनरेगा जॉब कार्ड बना हुआ है, उन लोगों को सरकार की तरफ से बिल्कुल फ्री राशन हर महीने दिया जा रहा है। और इससे पहले भी दोस्तों जब लॉकडाउन लगा हुआ था तो उस समय सरकार ने जितने भी लोगों का मनरेगा जॉब कार्ड लिस्ट में नाम है उन लोगों के अकाउंट में एक एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए थे। तो दोस्तों इस लिस्ट में नाम होने के काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। और दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग जानेंगे कि आप लोग किस प्रकार से अपने मोबाइल फ़ोन से घर बैठे मनरेगा जॉब कार्ड लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं और आप लोग अपने जॉब कार्ड को डाउनलोड भी कर सकते हैं और आप लोग चाहें तो उसे प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए आप लोग बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। और अगर आप लोग चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आप लोगों को ऐसी ही नई नई जानकारियाँ सबसे पहले मिल सकें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आप लोगों को टाइप करना है M G NREGA dot N I C dot in. जैसे ही आप लोग इसे सर्च करेंगे तो आप लोग नरेगा की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट पर ओपन कर लेना है। जैसे कि आप लोगों को यहाँ पर थ्री डॉट दिख रहे हैं, यहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप लोग कुछ नीचे आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को टिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों का मोबाइल डेस्कटॉप साइट पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा, इसी पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग कुछ जूम करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा पंचायत, जी पी, पी एस और जेड पी। यहीं पर आप लोगों को एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप लोग कुछ नीचे आएंगे। यहाँ पर आप लोगों को तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला पंचायत। तो आप लोगों को ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, यानी कि ग्राम पंचायत वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग कुछ नीचे आएंगे तो आप लोगों को इसमें से जनरेट रिपोर्ट्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर कई स्टेट्स के नाम आ जाएंगे। इनमें से आप लोगों की जो भी स्टेट है उस स्टेट को आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि यहाँ पर मेरी स्टेट उत्तर प्रदेश है तो मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप लोग जिस भी साल का जॉब कार्ड लिस्ट में अपना नाम देखना चाहते हैं वो आप लोगों को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर 2020-2021 की लिस्ट में नाम देखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप लोगों को यहाँ से अपनी डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर अपनी ब्लॉक का नाम सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ से अपनी ग्राम पंचायत का नाम सिलेक्ट कर लेना है।
ग्राम पंचायत सेलेक्ट करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है प्रोसीड, यहाँ पर आप लोगों को प्रोसीड कर देना है। जैसे ही आप लोग प्रोसीड करेंगे उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर कई सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, लेकिन इनमें से आप लोगों को एक ऑप्शन सबसे पहले शुरू में दिख रहा है जॉब कार्ड रजिस्ट्रेशन। इसमें आप लोगों को दूसरे नंबर पर एक ऑप्शन दिख रहा है प्रिंट इशू जॉब कार्ड, यहीं पर आप लोगों को एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप लोगों को एक नंबर सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर एक सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद सिलेक्ट द टाइप, इनमें से आप लोगों को एक सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जॉब कार्ड पर्ची वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप लोगों के गांव में जितने भी लोगों का जॉब कार्ड बना हुआ है उन सब लोगों का यहाँ पर जॉब कार्ड नाम, परिवार के मुखिया का नाम यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। जॉब कार्ड संख्या आप लोगों को मिल जाएगी, परिवार के मुखिया का नाम देख सकते हो, श्रेणी और पंजीकरण की तिथि यानी कि आप लोगों ने कब मनरेगा में पंजीकरण करवाया था वो भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। गांव पंचायत विकास खंड भी देख सकते हो। यहाँ पर अभी फ़ोटो नहीं आ रहा है, हो सकता है सर्वर में कुछ प्रॉब्लम के कारण फ़ोटो दिखाई नहीं दे रहा है। उसके बाद यहाँ पर आपको पूरी जानकारी आप लोगों के जॉब कार्ड से रिलेटेड मिल जाएगी। आप लोग चाहो तो इस जॉब कार्ड का प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हो।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं अब आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा। लेकिन दोस्तों अभी भी आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करें, उसका जवाब मैं तुरंत देने की कोशिश करूंगा। और अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और इस वीडियो को हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर भी कर दें, जिससे कि उन लोगों को भी ये जानकारी मिल सके। मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। आप लोगों ने अपना इतना कीमती समय दिया, इसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।